हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शाश्वत शुक्ला और आप देख रहे हैं OM Tricks यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप क्लास 10th, क्लास 12th, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, इन सभी की तैयारी करने के लिए हमारे चैनल OM Tricks पर आए हो तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से आप चैनल को जरूर Subscribe करना और बेल आइकन जरूर दबा लेना। और अगर आप कुछ एक्स्ट्रा तैयारी करना चाहते हो अपनी बोर्ड परीक्षा के लिए तो और ज्यादा कोर्स आपको हमारे Unacademy पे दिए गए हैं। Unacademy का लिंक फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सभी लोग जाकर के हमें Unacademy पे फॉलो करें और वहां पे कोर्स सभी लोग देख ले दोस्तों। तो बिना समय गवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 10th English के एक और वीडियो के। दोस्तों क्लास 10th English के इस वीडियो में एडिसन वाले चैप्टर की हम बात करेंगे, कुछ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के। दोस्तों तो इस वीडियो को आप शुरुआत से लेकर के एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये प्रश्न जो आपके हैं ये बोर्ड की परीक्षा में शॉर्ट आंसर में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं एडिसन वाले चैप्टर से। दोस्तों Edison who kept his promise, ठीक है, तो अच्छे से ज़रूर वीडियो देखेगा। और नए मेहमानों से रिक्वेस्ट है, जितने आप नए मेहमान आए हैं इस वीडियो पर, आप प्लीज़ नीचे दिए गए लाल वाले बटन से हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन तो ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सकें। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। In what way did Edison find his mother the best teacher? किस प्रकार एडिसन को अपनी माँ में सबसे अच्छी अध्यापिका मिली? ये प्रश्न 2013, 14 और 17 में पूछा गया था। तो Edison's mother was patience enough to answer all his questions, so he made good progress, so he found in his mother his best teacher. Edison की मदर एडिसन के बताए गए क्वेश्चन को बहुत अधिक पेशेंस रखती थी, अपने अंदर पेशेंस रखती थी और धैर्य के साथ काम लेती थी और एडिसन को ज़्यादा समझाने की कोशिश करती थी। तो इसी प्रकार एडिसन अपनी मम्मी को अच्छा समझता था और अपना बेस्ट टीचर समझता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, और एडिसन की बात भी समझ में आती थी। ठीक है, तो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। Why did Edison decide to take up a job in the railways? Edison ने रेलवे में नौकरी करने का निर्णय क्यों लिया? ये 2011 और 17 में पूछा गया था। प्रश्न में और भी लगा हुआ है। Why did Edison join the railways? Edison ने रेलवे में कार्य करना क्यों प्रारंभ किया? ये भी 2017 में पूछा गया था। Edison needed more money to carry on his experiment and to buy more books. Edison को और पैसे की ज़रूरत थी अपना खर्चा करने के लिए, एक्सपेरिमेंट्स खर्चा करने के लिए। एक्सपेरिमेंट्स वो तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स किया करता था, उस पर बहुत सारे पैसे लगते थे, तो उसी को एडिसन की ज़रूरत थी और उसे ढेर सारी किताबों की ज़रूरत थी, इसके लिए वो जॉब करना चाहता था। And he wanted to go to out and see new places and new peoples, so he decided to take up a job in the railways. और वो तरह तरह के लोगों से मिलना चाहता था और तरह तरह की जगहों पर घूमना चाहता था, तो एडिसन रेलवे की नौकरी करना चाहता था। तो इस क्वेश्चन में आपको दो नंबर का क्वेश्चन है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What did Edison promise to the people of America? Edison ने अमेरिका के लोगों से क्या वचन लिया था? तो दोस्तों अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि एडिसन ने अमेरिका के लोगों से कहा था कि मैं आपको दो साल के अंदर बिजली प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, तो यही आपको क्वेश्चन में लिख देना है। People used candles and oil lamps in those days. उस समय में पीपल जो होते थे, जो लोग होते थे, वो अपने घर में कैंडल जलाते थे, ऑयल लैम्प्स जलाते थे, जिसे लालटेन भी कहते हैं, oil lamps. And then they did not have electric lights. तब वहाँ पे इलेक्ट्रिक लाइट्स है, जो बिजली के बल्ब, बिजली के खंभे, बिजली जो होती है वो तब के ज़माने में नहीं थी। तो Edison promised to give them electric light in two days. तो अमेरिका के लोगों से एडिसन ने प्रॉमिस किया कि वो इलेक्ट्रिक लाइट प्रोवाइड कराएगा दो साल के अंदर। ठीक है, तो बस आपको छोटा सा आंसर लिख देना है इस क्वेश्चन में। दो नंबर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। How did Edison make the world bright and happy? Edison ने संसार को किस प्रकार प्रकाशमय और प्रसन्न बनाया? ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर टिक लगा लीजिएगा। 2011, 12, 17, 18 में पूछा गया था और, और भी लगा हुआ है। In what way did Edison make the world happy? किस प्रकार एडिसन ने संसार को सुखद बनाया? ये भी 2013 में पूछा गया था। चलिए इसको उत्तर की तरफ चलते हैं। तो एडिसन इन्वेंटेड ग्रामोफोन, एडिसन ने ग्रामोफोन बनाया। It has brought us more laughter and he has given us happiness. He invented electric bulb. और उसने ज़्यादा से ज़्यादा खुशी, ज़्यादा से ज़्यादा खुशखबरी पहुंचाने के लिए उसने इलेक्ट्रिक बल्ब बनाया। And he gave more light and brightness to the people, thus he made the world world happy. और उसने ज़्यादा खुशी अपने देश में करने के लिए, ज़्यादा खुशनसीबी अपने देश में करने के लिए, ज़्यादा हैप्पीनेस फैलाने के लिए उसने अपने घर पर इलेक्ट्रिक बल्ब का आविष्कार किया, उसने इलेक्ट्रिक बल्ब बनाया और ये आविष्कार एडिसन का सफल हुआ और इलेक्ट्रिक बल्ब बन चुका था दोस्तों। तो एडिसन ने इलेक्ट्रिक बल्ब का निर्माण किया था। तो इस क्वेश्चन में आपको इसी का आंसर मैंने आपको समझा दिया। दो नंबर का क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Describe the important invention made by Edison. Edison के प्रमुख आविष्कारों का वर्णन कीजिए। 2011, 12, 15, 16, 17 में पूछा गया था। और How did Edison served his country during the First World War? प्रथम विश्व युद्ध के समय एडिसन ने अपने देश की किस प्रकार सेवा की? ठीक है, तो किस प्रकार सेवा की थी चलिए बताते हैं। एडिसन्स इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस आर, एक तो ग्रामोफोन हो गया और एक इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, ये एडिसन के महत्वपूर्ण इन्वेंशंस हैं। And Edison served his country during the First World War, he made 40 war time inventions. उसने 40 वॉर टाइम्स इन्वेंशन से किया था। ठीक है, he made 40 war time inventions. तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। ये चैप्टर मैंने आपको कंप्लीट कर दिया, शॉर्ट आंसर मैंने ख़त्म कर दिए हैं। तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पीडीएफ जा करके इसका ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो हम आपको मिलेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो जल्दी जल्दी अपने सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के ज़रिए, ताकि इस वीडियो को देखकर आपके सभी दोस्तों की हेल्प हो सके। तो नए आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिएगा। तो हम मिलेंगे आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।